नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज मैं आपके सामने बहुत ही अच्छा home plan लेकर आया हूँ। एक सब्सक्राइबर की रिक्वायरमेंट थी कि मुझे एक छोटा सा घर बना के बिल्कुल vastu के अनुरूप दिया जाए, तो उनके अनुसार इसे बनाया जा रहा है। आप देख पा रहे हैं जिस प्रकार से उनका ये छोटा सा जगह है जिसमें एक कैंपस एरिया है, उसके बीच में इनको एक रिक्वायरमेंट थी, उसके अनुसार ये रेड से मैं सारे खिड़कियों के सिंबल दे रहा हूँ जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और ब्लू से मैंने जो है आपके वॉल के सिंबल दे रखा है। ये इसका मुख्य द्वार है, ये मैं जहाँ निर्माण कर पा रहा हूँ, ये देखिए सीढ़ी का मैं यहाँ निर्माण कर देता हूँ, दो स्टेप मैंने यहाँ निर्माण कर दिए हैं। ये आपका मुख्य द्वार, मुख्य द्वार की चौड़ाई की बात करें तो ये लगभग चार फीट रखी गई है। vastu का रूल कहता है, चलिए मैं इसकी लंबाई पहले चौड़ाई मेंशन कर देता तो ये समझ में आएगा। ये तीस फीट इसकी और ये तीस फीट, मतलब तीस बाय तीस का इनका कुल जगह है, छोटा जगह है, नौ सौ स्क्वायर फीट है और उसमें से भी कैंपस में जगह छोड़े गए हैं, नौ सौ स्क्वायर फीट में बनाए गए हैं। अब इसमें मैं दिशाएँ मेंशन कर देता हूँ। ये पूर्व मुखी घर है, ये ईस्ट फेस मैंने यहाँ बना दिया और ये आपके पीछे साइड ये वेस्ट है, ये पश्चिम दिशा है। तो इसमें जैसा देख पा रहे हैं पश्चिम, ये आपका दक्षिण है, दक्ष-, मतलब चारों तरफ, घर के चारों तरफ vastu कहता है कि यदि घर की चारों तरफ स्पेस हो तो अच्छा माना जाता है, तो उसके अनुसार इनका रिक्वायरमेंट था, तो इस चारों तरफ हमने इसमें जगह छोड़ दिया है। अब ये आपका गेट, गेट यहाँ पर बनना है। मुख्य द्वार जब भी रखें आप दो पल्ले का रखें, सिंगल पल्ले का आजकल प्रचलन हो चुका है, लेकिन मुख्य द्वार कम से कम है कि इसे साइज में थोड़ा बड़ा रखें, अन्य द्वार के अपेक्षा सबसे बड़ा होना चाहिए। एक चीज़ ये vastu का रूल कहता है। और इस द्वार को बड़ा रखें। ये आपका जो है ये एक डोर है, डोर आप घर के अंदर में सामान्य रख सकते हैं, सभी एक साइज के रख सकते हैं, सिर्फ एक बाथरूम का डोर थोड़ा छोटा रखिए, बाकी एक साइज रखिए। और बात और आपका सिर्फ जो है ये मुख्य द्वार आपको बड़ा साइज रखना है। ये चलिए मैंने इसमें डोर लगा दिए, ये मैं इसमें इसके बाद इसकी मेजरमेंट्स को अपडेट कर दूंगा तो ये पकड़ में आएगा किस प्रकार से इसे करना। ये जो मैंने बनाया ये रसोई के लिए मैं स्लैब बना देता हूँ। ये किचन दिया गया है बिल्कुल पूरब और दक्षिण कॉर्नर पे अग्निकोण में ये रसोई घर बनाया गया है। रसोई घर में हमने दो वेंटिलेशन के लिए अनुरूप के लिए यहाँ पर खिड़कियाँ दी है रेड से। इसकी मैं मेजरमेंट कर दूँ तो ये सात फीट है और ये जो है दस फीट, सात गुने दस का ये आपका किचन सत्तर वर्ग फीट में ये किचन, ये स्लैब है आपको पूर्व तरफ दिशा की ओर करके आपको रसोई में भोजन के लिए आपको रसोई के लिए सिंबल बना। ये आपका बन गया वॉश बेसिन, वॉश बेसिन का सिंबल इस तरफ आपको देना चाहिए रूल के अनुसार। अब ये इसमें जो है आपको एक बड़ा सा रूम मिल जाता है, एक बड़ा साइज का, चूँकि ये वन बी एच के ही बनाया गया है। तो इस रूम की मैं मेजरमेंट की बात करूँ तो इसकी जो है चौड़ाई तो दस है, लंबाई इसकी थोड़ी अधिक है, तो लंबाई इसको लगभग तेरह पॉइंट छः मतलब साढ़े तेरह फीट इसको रखी रखा गया है और गुने दस फीट ये रखा गया है, मतलब स्टैंडर्ड से थोड़ा बड़ा, एक सौ बीस से बड़ा हो जाता है ये, करीब करीब एक सौ पैंतीस है। ये सीढ़ी क्लॉक वाइज डायरेक्शन में आपको ऊपर जाने के लिए बना दिया गया है। सीढ़ी भी अच्छा खासा स्पेसियस है ये सात फीट चौड़ाई है, जिसमें तीन फीट तीन फीट के आपको स्टेप्स बनाने हैं और ये टोटल सात फीट है, थोड़े से गैप बीच में छोड़ने हैं। सात, ये आपको बाथरूम लेटरिन एक जगह दे दिया गया है। ये चार फीट चौड़ा है और दस फीट लंबा है, जिसमें दोनों चीज़ अटैच्ड है। तो शौचालय को इसमें हालाँकि अलग कर दिया गया है, चूँकि वास्तु के रूल के अनुसार बाथरूम में शौचालय एक साथ अच्छा नहीं माना जाता है, तो इसको हमने इसमें अलग कर दिया। ये बाथरूम है, आपको बाथरूम से ही शौचालय है, इसके एक डोर लगा दिया है मैंने इसमें। आप इसे अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार थोड़े से इच्छा हो तो डोर लगाइए, नहीं तो नहीं लगाइए, वो भी चलेगा। ये शौचालय उत्तर दक्षिण आपको बैठाना है। तो ये देख लीजिए कि एक वन बी एच के बहुत ही अच्छा प्लान है आपको। आपको ये हॉल मिल जाता है, बहुत बड़ा साइज़ का हॉल तो नहीं है, लेकिन ये सामान कर लगभग इसकी साइज़ की बात करिए कुल एरिया ये डेढ़ सौ के आसपास होगा। हालांकि ये एरिया कम निकल के आ रहा है, लेकिन सीढ़ी के नीचे का भी स्पेस आपको इसी में प्रयोग होगा, इसी एरिया में। तो ये आपको हो जाता है बारह फीट, इस प्रकार से डेढ़ सौ के लगभग आपको सीढ़ी के स्पेस लेके डेढ़ सौ प्लस में आ जाएगा ये। ये आपको उत्तर दिशा में आपके लॉन में निकलने के लिए, गली में निकलने के लिए एक डोर हमने दे दिया है इसमें, चूँकि आपके चारों तरफ स्पेस है तो एक साइड में मतलब आपके लिए डोर, उत्तर दिशा में डोर अच्छा भी माना जाता है कि उत्तर दिशा में आपके दक्षिण से खिड़कियां और दरवाज़ों की संख्या अधिक होना चाहिए, वास्तु का संतुलन होता है उससे, तो इसलिए डोर दिए। ये चार फीट का जगह जो है इसमें चारों फीट तरफ जो है एज द रिक्वायरमेंट छोड़ा गया है। मेरी इच्छा नहीं थी, लेकिन घर वाले की इच्छा थी कि आपने चारों तरफ इसमें जगह छोड़ दीजिए चार फीट, और मुझे एक बी एच के, तो उसके अनुसार इसे बहुत ही अच्छा वास्तु के अनुरूप जो है निर्माण किया।